नमस्कार दोस्तों, hospitals, medicalinsurance Aur Ek Kaala Sach। ये काला सच इसलिए बोल रहा हूँ ताकि थोड़ी आई बॉल्स गेन हो जाएं, because ये काला सच करके बहुत आपको पता है, पर है काला सच है, ठीक है। आप लोगों को बहुत फ़ायदा होने वाला है, कोई नहीं बताएगा, आज तक किसी ने शायद यूट्यूब पे नहीं बताया होगा। बहुत मेडिकल प्रोफेशन वाले और ये सब पीछे भी पड़ जाते हैं, कई कई बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं, उनने भी कोशिश करी कि मेडिकल फ्रैटर्निटी को बोलो, बताएं कि जैसे बोलते हैं ना बहुत नोबल प्रोफेशन है, तो वो समबडी एल्स will decide कि आप नोबल तरह से काम कर रहे हो नहीं कर रहे हो, आप प्रोफेशन को एकदम नोबल नहीं कर सकते, आपकी हरकतें भी चेक करी जाएंगी। तो एक चीज़ बताना चाह रहा हूँ, मोस्टली आप लोगों ने medicalinsurance ले रखा होता है, पेरेंट्स का अपना, बहुत लोगों का सबने ले रखा है। एक मेरी टिप है, फॉलो करो तो कर लो, नहीं करना तो मत करो, करोगे तो कमेंट सेक्शन पे लिख देना। एडवाइस बड़ी प्रैक्टिकल है। जब भी एडमिशन होता है किसी अस्पताल में और पेशेंट को लेके जाते हैं, किसी बीमार आदमी को एडमिट करने कोई सिचुएशन होती है, तो सबसे पहले रिसेप्शन पे वो कहते हैं ना, नंबर कोई रिश्तेदार को भेजते हैं वहाँ जाओ, सबसे पहले पूछता है जी medicalinsurance है या नहीं है। तो अगर आपका medicalinsurance होगा तो आप फट से बताओगे ना मेरा है ये रे कार्ड, फट से बताओगे। आपको थोड़ा वहाँ पे ऐसे बोलना है नहीं है, है आपका, पर आप बोलो नहीं है। रीज़न बता रहा हूँ मैं, जब तक आपका ढंग से डायग्नोसिस ना हो जाए तब तक आप कृपया करके मत बताओ कि medicalinsurance है, because अब बहुत लोग बोलेंगे तो इल्ज़ाम लगा रहा है। Diagnosis is also dependent on कि इससे कितना लेना है। वहाँ सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं। अब आप बोल रहे हो तो क्या सारे अस्पताल इंडिया, भाई सबके बारे में बात नहीं कर रहा, जिस it is something like saying बाहर का खाना ठीक नहीं है तो डजेंट मीन सारे होटल ख़राब हैं। It is some, बहुत मैं डर कर बना रहा हूँ ये वीडियो कि मेरी कोई ऐसी तैसी ना कर जाए, बट ये मेरे को दिख रहा है, बहुत अंदर से पेट में दर्द हो रहा है आप सब लोगों को बताने का। तो at the that cost of risk बता रहा हूँ, तो प्लीज़ अपनी तरफ से जितना सहारा लगा सकते हो लगाओ। सब्सक्राइबर, नमस्ते, thank you, like, और चीज़ समझ में आ जाए। कौन सी गाड़ी से आप आते हो ना, डिफाइंस your social status. कितने लोग आते हो, कैसे दिखते हो, क्योंकि वो आप, आप जैसे बड़ी गाड़ी तो बड़ी गाड़ी का खुलेगा तो ज़्यादा पैसा, और एक गरीब आदमी माई बाप, क्योंकि एम क्या है ना, somebody I was telling this to, to somebody in my core group में, जब मैं डिस्कस करते हैं, जैसे मैं टॉपिक से बताता हूँ, तो समटाइम्स पीपल क्वेश्चन, यार क्या फ़र्क पड़ता है, तेरे medicalinsurance है 20 लाख 30 लाख 40 लाख, वो ले रहा है लेने दे। अरे मैं कह रहा हूँ शरीर तो तेरा है, शरीर तेरा, मैं क्या प्रोसीजर से ही तो पैसा निकलता है। एडमिशन के तो 10,000 रुपये ले लेगा एक दिन के उसके कमरे के, भाई 5 स्टार होटल में भी तो कमरे 10 12 15 हज़ार मिलते हैं, कमरे के कितने पैसे ले लेगा कोई hospital? 5 दिन भी अगर उसने रख लिया, 10,000 रुपये का भी कमरा है, 15,000 का भी है, 8,000 कितने का भी है, तो कितने ले लेगा? लाख रुपए, 20 लाख कैसे लेगा? कुछ प्रोसीजर करने के, कुछ खोलने के, बंद करने के, which is not required. Not here उसके चक्षु खुले।
उसके चक्षु जो बंदा था कि मैंने कहा यार जस्ट बिकॉज तेरे को पैसे नहीं दे रहे डजेंट मीन तेरे अंदर से कोई कुछ निकाल ले जो निकालने की ज़रूरत नहीं थी। गॉल ब्लैडर तो लोग ऐसे निकाल लेते हैं। What I am trying to say is, मैं यहाँ मेडिकल फ्रेटर्निटी और आपको खुद डॉक्टर बनने को नहीं बोल रहा, मैं कृपा दो च-, मैं स्मार्ट बनने को बोल रहा हूँ, आपको सियाणा बनने को बोल रहा हूँ, चलाक बनने को बोल रहा हूँ। आप एक अपना डायग्नोसिस सरकारी अस्पताल में करा लो, फिर आपको सरकारी अस्पताल में मज़ा नहीं आता, आप ठीक ठाक से आदमी हो, आपको वहाँ नहीं लगना लाइन में या वहाँ नहीं वो करना, तो आप डायग्नोसिस तो क्लियर हो गया ना आपका क्या है। एक्सट्रीम इमरजेंसी केसेस में आदमी किंग करते विमूढ़ हो जाता है, उसका कोई शक नहीं, बट उसमें भी दो चार ही स्मार्ट एक्ट खेल सकते हो आप कि जी हमारा तो नहीं है, ये नहीं है, तो उसमें वो फिर फालतू की वो चीज़ें नहीं डालेंगे। एक बार पता चल जाए कि इंश्योरेंस है तो भाई दबा के ग्लूकोज ही से नहला देंगे आपको। मैं बता रहा हूँ आपको एक एक चीज़, कौन से टेस्ट, कौन सा सुआ, भाई तूने तो देना ही नहीं, तूने तो देना ही नहीं। पेट में दर्द है, ब्रेन का टेस्ट, ई जी, ई सी जी, फी जी, सब पूरा कर देना कर। भाई बहुत ख़राब है। फैसिलिटीज़ तो बढ़ गई हैं इंडिया में, पर भाई टारगेट्स हैं इनके, और इनके अगेंस्ट आज तक आके किसी ने चू भी करने की कोशिश करी है, ये ऐसे पता नहीं क्या दे, मुझे भी नहीं पता, चुटकू सा चैनल है मेरा, पता नहीं कौन क्या करेगा, इसलिए मैं कोई नाम लेके नहीं बता रहा, ना मैं सबको पेंट कर रहा। बार बार मैं भी कई चीज़ होती हैं, कितने भी तुम दबंग वैसे बनो, नंबर वन clarity की डर लगता है, अच्छे खासों को सबको लगता है, ये सब हो रहे हैं। तो मैं कह रहा हूँ इनसे चालाकी से पेश आओ। और ये वाला वीडियो जो है ये मत शेयर करो, ये वो वीडियो है जो मैं आके, मैं ही एक इकलौता यूट्यूबर हूँ जो आके कुछ वीडियोस में बोलता है अपने सब्सक्राइबर्स को और लॉयल सब्सक्राइबर्स को और ऑडियंस को कि भाई ज़्यादा लोगों को मत शेयर करना, नहीं तो फिर कोड़े पड़ेंगे, फिर क्वेश्चन पेपर आउट हो जाएगा। सब जितनों का है, क्योंकि भला सबका कभी हो नहीं सकता जीवन में, ये भी एक फैक्ट है। फिर कुछ और कहानी शुरू हो जाती है, ये भी जीवन का एक फैक्ट है। चालाकी, एडवांटेज, ये वो है, तब जब कर रहे हो, क्योंकि फिर ये तोड़ निकाल लेंगे, ये कम शाणे हैं, ये कम शाणे हैं, इनको एक बार पता चलेगा ये अपना तोड़ निकाल लेंगे, ऑलरेडी निकाल रखा है, पहले घुसते ही सबसे पहले इंश्योरेंस है ये, अभी रुक जा, सांस ले ले, दे देंगे, कर देंगे, हो जाएगा। हाँ बोल कैश ही देंगे, और फिर बोलो कैश देंगे, और बोलो अभी चेक दे रहे हैं, अभी ये कैश ले रहे हैं, फिर ले लेना वापस, रिक्लेम भी हो जाता है इंश्योरेंस से, क्योंकि वो आपके प्रियजन का खोल देगा कुछ जो उसको खोलने की ज़रूरत नहीं है। जैसे गाड़ी दिखाने जाओ ना, भी गियर ऑयल ठीक है ये नहीं जी, सब आपका तो सब चेसिस भी ख़राब है, डाउन भी है, वो भी सब खुलेगा जी, इंजन मान दो, वो तुम गए थे किसी के लिए करा तो कुछ और दिया, और ये बहुत होता है।
मैं ये कह रहा हूँ अगर इमरजेंसी नहीं है, भी इमरजेंसी में तो कोई इलाज ही नहीं है, क्योंकि ज़िंदगी से ऊपर क्या है, फिर तो आदमी वो नोटों को फूकोगे जब इंसान नहीं है, तो वो तो पता है। पर कई बार क्या होता है, कई बार एक प्रोसेस होता है जिसमें इमरजेंसी नहीं है। तो मैं कह रहा हूँ, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप तीन से चार जगह डायग्नोसिस कराओ। और एक और टिप बहुत अच्छी देने वाला हूँ अपने अपने सब्सक्राइबर्स, लॉयल सब्सक्राइबर, और प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मज़ा आ गया तो लिख देना कि यार ये बात, क्योंकि अभी यंग हो आप, आपके साथ कुछ नहीं हो रहा, पर आज नहीं हो रहा कल होगा, आपके साथ नहीं हो रहा माँ बाप के साथ होगा, किसी के साथ तो ये सब ये चीज़ें होनी है, अमृत पी के कोई नहीं आया, ठीक है। तो डॉक्टर को जान पहचान सर्कल में रखो जो आपका निकटतम रिश्तेदार हो, जान पहचान में हो, या उसकी आपने कभी सेवा करी हो, ताकि वो आपको अच्छे से गाइड कर दे, क्योंकि ये आपस में अंदर सब जानते हैं। जैसे मान लो मैं रियल एस्टेट में हूँ तो मैं रियल एस्टेट में सब जानता हूँ क्या होता है, मान लो मैं एस्ट्रोलॉजर हूँ, ज्योतिष हूँ, तो मुझे सब पता है, क्योंकि जो इंसान जो होता है खुद उसको उस धंधे की माल प्रैक्टिसेस वो चाहे खुद ना भी करता हो, उसको पूरा अवेयर है, उसको एक सुनते ही पता चल जाता है कि कान में ये डला है, अच्छा भाई साहब कमर्शियल ले लो छः परसेंट, तो पता है कि कौन किसके पत्ते चढ़ गए हो तुम, ठीक है, तो वो कान से पता चल जाता है। सीधा ही सीधा ही कोई आके बोलता है काल सर्पदोष है आपके, तो इस तरह का आंशिक है, पूर्ण है ये, फिर आप भाई पितृदोष है आपके, ये बताया था गुरुजी बता रहे पितृदोष, तो आपको पता चल जाता है कि भाई किसके हत्थे चढ़ गए हैं, आपको तो पता है। तो इस तरह डॉक्टर्स बहुत अच्छे हैं, कई डॉक्टर्स कई डॉक्टर्स बहुत अच्छे हैं, कई नहीं भी हैं। तो आपकी जान पहचान में जो अच्छे डॉक्टर हैं, जान पहचान है, रिश्तेदारी है, फ्रेंड सर्कल है, या जो आपका मान लो क्लाइंट है, आप बिजनेसमैन हैं, आप भी कुछ काम धंधे करने वाले हैं, आपको जैसे मैं बहुत डॉक्टर्स को जानता हूँ, not that I am a doctor और I come from a doctor family, but I know doctors because lot of people are my clients are doctors. तो अब मेरे को कभी कुछ होता है तो मुझे डाउट होता है, तो मैंने दो चार के नंबर रखे हुए हैं अच्छे वालों के कि मैं भाई भाई साहब ये रिपोर्ट आई है यार, ये तो ये बोल रहा है, फिर वो कहेगा नहीं गुरुजी ये काल सर्पदोष बता रहा है आपका, <laughs> ठीक है या कुछ कुछ नहीं होता इससे, एंड you are like अच्छा। अब वो डॉक उसको वो जेन्युइन आदमी है, फिर ऐसे एक दो और रख लो, एक दो सरकारी रख लो, फिर आप कॉल लो क्या लेना है, क्योंकि अल्टीमेटली शरीर आपका ही है और भगवान ने जैसा बना के दे दिया है ना, ऐसा कोई डॉक्टर दोबारा नहीं बना के दे सकता, कुछ भी निकाल सकता है वो, या कुछ उल्टा प्लास्टिक का अंदर, अंदर कुछ डाल दे। वो कहते हैं ना स्टेंट है डलवा लो, एक नैनो डल गई, आपने कौन से पैसे देने हैं, स्टेंटों के रेट भी गवर्नमेंट ने अच्छा किया कम करे, ठीक है, पर भाई अगर नहीं ज़रूरत तो वो आपके अंदर डल रहा है। अब वो आप उसमें ऑल्टरनेटिव दो तीन डॉक्टर्स हैं बहुत अच्छे, अब मैं उनके नाम भी नहीं ले रहा अच्छे वालों के, क्योंकि जो वो ख़राब वालों की बड़ी स्ट्रॉन्ग टीम है वो इनके पीछे भी पड़े हुए हैं, ठीक है, आप गूगल करो वैसे, ठीक है, डॉक्टर छाजर का <laughs> कुछ है ऐसे, प्रमोट नहीं कर रहा किसी को, पर वो अल्टरनेटिव कोई चीज़ बताते हैं एंड वो इन सब के मिर्ची लग जाती है कि तू ऐसे बताई क्यों रहा है, इससे तो मर जाएगा। भैया जान आपकी है पर दिमाग भी आपका है। सिचुएशन में बहुत ज़्यादा पैनिक है, टाइम नहीं है, फिर तो कोई कुछ कर ही नहीं सकता, ठीक है। लेकिन जहां आपको टाइम मिल रहा है, ऐसी सारी बीमारियां तो ऐसी नहीं होती जो टाइम ही नहीं देती। 95% चीज़ें तो ऐसी सिचुएशंस ऐसी होती है जहाँ टाइम मिलता है आपको, क्योंकि ये लोग भी बोलते हैं कल आना, परसों आना, ये रिपोर्ट लेके आना, तब आना, तब आना, तब आदमी का धीरे धीरे प्रोग्राम होता है। तो प्लीज़ बाकी चीज़ें भी अपनी चेक कर लो। और जस्ट because आपके पास medicalinsurance है, इसका ये मतलब नहीं है अपना कुछ भी करवा लो। लोग, मैंने बड़ा प्राइड से देखा है, 35 लाख का बिल आया भाई साहब, बढ़िया अस्पताल था, कर दिया सब। मैंने कहा, मैं कहा इतना क्यों करा है? medicalinsurance थी छोरे की, हमने ना दिया कुछ। ये रियल <laughs> एग्जाम्पल्स है, काल्पनिक कथाएं नहीं है। आप लोगों को ये टॉपिक ठीक लगा, अच्छा लगा, मज़ा लगा, इस तरह की कोई प्रैक्टिकल चीज़ें बहुत चीज़ों के बारे में हैं वो लेके आता हूँ। मेरा काम यहाँ आके ना वो ऐसा नहीं बनना, एक्टिविस्ट नहीं बनना, हल्ला भी नहीं मचाना, पैनिक भी क्रिएट नहीं करना, बस सब्सक्राइबर्स को बताना है अपने अपने लेवल पे। भाई सबको हल्ला मचाने की ज़रूरत नहीं है, चुपचाप कान में दोस्त को कोई बता देता है भाई ये देख ले, अगली बार देख लेना। और कृपया करके 3 या 4 डॉक्टर अपने दोस्त बना लो, बना लो। कैसे मिलेंगे आपको डॉक्टर्स? इतने कम नहीं है इंडिया में कि नहीं टकराते, मिलते हैं, गली में मिलेगा, किसी का भाई मिलेगा, बाप मिलेगा, दोस्त मिलेगा, दोस्त का फादर मिलेगा, मिल जाएगा आपको, अपने ही सर्कल में मिल जाएगा। उससे चेक कर लो कौन से वाला है, हार्ट वाले को पकड़ लो एक को, एक को दूसरे वाले को पकड़ लो, ये पकड़ लो, क्योंकि बहुत चीज़ें इन्वेंट भी करी जाती हैं बीमारियाँ। अब मैं बहुत ज़्यादा इसको उस पर नहीं ले जाऊँगा, बहुत इस तरह के तो कुछ वीडियोस बने भी रहते हैं, ये हमेशा कुछ अलग बनाने का है, बताने का जो नहीं बताया गया, ठीक है। तो कई चीज़ें बीमारियां ऐसी हैं जो इन्वेंट भी करी जाती है, तो चेक कर लो, 3-4 लोगों से चेक कर लो इंडिपेंडेंटली कि हाँ भाई ये ये बता रहा है, तू भी सभी एक बता रहे तो भाई फिर तो मामला गड़बड़ है, फिर तो होगा। पर चेक कर लो, काउंटर ओपिनियन ले लो। लोग पहले में ही बस मौका ही नहीं देते आपको, इस तरह पैनिक में डाल देते हैं वहाँ पे कि भाई प्रोग्राम हो जाएगा, तू जल्दी कर, प्रोसीजर सबके टारगेट मिले हुए हैं, कॉर्पोरेट कल्चर है पूरा कि भाई सब क्वार्टर में इतने का कर देना है प्रोग्राम, तो वो तो आता है तो ग्राहक जजमान दिखता है वो तो। आइए अब इसको कालसर्प दोष है या पितृ दोष है, कुछ तो आपके तो पितरों में, किसी के पितर खराब नहीं करते उसके लिए, ठीक है। पर बना लो, इन्वेंट कर लो जो चीज़ें नहीं भी होती। तो सबको ब्लेम नहीं कर रहा, लेकिन ऐसे हैं और ऐसा हो रहा है, तो guard against it. Medicalinsurance doesn't mean कि जस्ट स्पेंड इट। पेट आपका है, शरीर आपका है, कहाँ कोई क्या कर रहा है प्लीज़ देख लो। जस्ट बिकॉज फ्री में हो रहा है इसका ये मतलब नहीं है कि मतलब प्रोग्राम करा लो जब ज़रूरत नहीं है। प्लीज़ शेयर करना, ठीक है। और इस पर आई होप कोई ज़्यादा कोई मेरे को इशू ना फेस करना पड़े, उसकी दुआ भी करना। Thank you very much.